Hello guys, welcome and welcome back to YouTube channel. तो आज है नाग पंचमी, दो दो तो त्यौहार है। पहला है नाग पंचमी और दूसरा है हमारा आदिवासी दिवस। तो आदिवासी दिवस के लिए मेरे पास तो ऐसा कुछ है ही नहीं, कुछ उनका पोशाक नहीं है, पहनावा नहीं है, कुछ नहीं है। तो हम नाग पंचमी को शुरू से मनाते आए हैं, तो आज हम उसी का घर बनाएंगे। नाग पंचमी को हम जब स्कूल लाइफ में रहते थे ना, तो ब्लैक बोर्ड में बनाते थे चाक से नागदेव, उसके बाद में उनका पूजा पाठ करते थे। उसके बाद में हम जब बड़े हो गए तो उनका पूजा ऐसे ही करते थे। फिर धीरे धीरे हमारे पास थोड़ा सा दिमाग आते गया कि नाग सब चीज़ को बनाया जाता है, जैसे गणपति को, देवी माँ को, शंकर जी को, शिवलिंग को, सबको बनाते हैं। उसी प्रकार मैं कम से कम में पाँच से छः साल तक से लगातार बनाते आई हूँ नाग देव जी का घर, नाग और नागिन का घर, जिसको हमारे छत्तीसगढ़ी भाषा में भुड़ू कहते हैं। भुड़ू, सांप के भुड़ू, तो उसको बनाते हैं। और उसको बनाने से क्या होता है, कैसा होता है और कैसे कैसे बनाना है, सारी चीज को मैं चलो वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगी, तो बने रहेंगे हमारे साथ। क्या क्या लगता है उसको भी बताऊंगी, तो चलते हैं फिर। तो आंगन में मैं आई हूँ मिट्टी लेने के लिए और मेरे घर के पास में मिट्टी तो रहता ही है, एक थाली में लेके आई हूँ और उधर से लेके जाऊंगी। ये है मिट्टी, तो इधर से मैं ले लेती हूँ मिट्टी को, और कितना लगेगा क्या लगेगा, कम ज़्यादा है उसको भी देख लेंगे। ये थाली और काली मिट्टी है, अगर आपके पास में नहीं होगा तो कहीं से भी आप खेत वेत से भी ला सकते हैं मिट्टी को। अब मेरे घर के पास हरा भरा है तो कुछ कुछ पत्ती ले लेती हूँ, ये वाला पत्ती ले लेती हूँ। और एक फूल है जिसको मैं ना उस दिन देखी थी, कौन सा वाला फूल है उसको भी ले लेते हैं, तो हमको सजाने में काम आएगा। ये जो फूल है इसको मैं ले लेती हूँ। और कुछ कुछ और पत्तियां हैं, क्योंकि हरे भरे हमारा सांप का जो भूड़ू है वो कहाँ रहता है, अधिकतर जंगल झाड़ी में रहता है, तो उसी के लिए ना सब चीज़ का पत्ता ले लेती हूँ, बेल पत्ता ये सबको ले लेती हूँ। ये है पूरे पत्तियाँ जिसको मैं तोड़ के रख ली हूँ, और कुछ फूल है, जितना है उतने में ही हम सजा लेंगे इसको मस्त सुंदर सा। तो मैं बैठ गई हूँ बनाने के लिए, नाग घर बनाने के लिए, और क्या क्या लगता है चलो देखते हैं। सिंपल सा है, आपके पास कुछ नहीं है, एक बड़ा सा परात ले लेंगे और दूसरा मिट्टी, और जो झाड़ जड़ों का है, अभी तो हरा भरा का दिन है, कुछ भी आप सजाने के लिए ले सकते हैं। उसके बाद में मेरे पास कलर वाला सिंदूर है, जिसको मैं ले ली हूँ सजाने के लिए। ये अलग अलग कलर का है, चंदन है और पीला चावल है और यहाँ पे काला तिली है और ये त्रिशूल है। अगर इतना भी नहीं होगा तो आप हल्दी और कुमकुम से सजा सकते हैं। तो चलते बनाने के लिए। तो सबसे पहले परात में हम मिट्टी को डालेंगे, जो मिट्टी लाए हैं उसको। और याद रखना, आप इसमें पानी डालेंगे वो शुद्ध होना चाहिए और हल्का सा उसमें आप गंगा जल डाल लेंगे ताकि आपको कोई भी दोष ना लगे। क्योंकि नाग का घर बनाना यानी एक रिस्क का काम होता है। लोग नाग के घर को हटाने की कोशिश करते हैं और हम यहाँ पे बना रहे हैं, लेकिन नाग का घर बनाने के फ़ायदे भी क्या होते हैं उसको मैं वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बताऊंगी। आप मिट्टी ला लेंगे और बारिश का दिन है तो एक बार आप मिट्टी को छान लेंगे, मतलब कोई जीवाणु तो नहीं है ना, कीड़ा मकोड़ा गंगेड़वा तो नहीं है ना, तो उसको मैं देख ली हूँ। देखने के बाद उसमें थोड़ा सा पानी डाल ली और पानी डालने के बाद में मैश कर ली। अब उसके बाद में आप इसको दो हिस्सा करेंगे, एक होता है नागदेव और एक होता है नागिन माँ, मतलब नाग माता। क्योंकि कोई भी हो शक्ति जो रहती है वो अधूरे नहीं होते, किसी भी परमेश्वर के साथ में माँ परमेश्वरी विराजमान रहती ही है। कृष्णा जी के साथ में राधा हमेशा विराजमान रहती है, शिव जी के साथ में हमेशा गौरा माँ विराजमान रहती है, उसी प्रकार नागदेव के साथ में नाग माता। अब उनका घर भी बना ली मैं उंगली से घुसा के। आप भी कभी भी एक नहीं बनाना है, आपको रास्ता दो बनाना है, नाग माता और नागदेव। उसके बाद में आप इसको सजा देंगे, सुंदर सा गुलाल हो गया, सिंदूर हो गया, हल्दी हो गया, जो भी कलर है आपके पास में आप उसको सजा लेंगे, जिससे आपको लुक आएगा। और ये एक तरीके से साउथ इंडियन के साइड में जो दिखता है ना सांप का घर, सांप का भुड़ू, उस तरीके से दिखने लग जाएगा। भाई अब हम पूजा के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा लुक वाइज भी तो अच्छा दिखना चाहिए, तो उसी लिए हम इसको सजा दिए। हम सिर्फ अपने घर को सजाने बस का नहीं करते, हमें जो इतना हम पूजा पाठ के चीज़ों को सजाएंगे उतना हमें ज्ञान मिलते जाएगा और हम धर्म की ओर बढ़ते जाएंगे। तो पूरा परात को मैं हरी भरी पत्तियों से सजा लेती हूँ। मानो ये जो सांप का घर मैं जो बनाई हूँ, भूड़ू जो बनाई हूँ, वो एक तरीके से जंगल पे है। अब जंगल कहाँ से लाएंगे, इसलिए उसको हम परात में बिठा दिए, विराजमान कर दिए और जितना भी मैं पत्ता लाई थी सबको सुंदर सा सजा दी। अब इसको तने को मैं इसलिए इसमें डाल रही हूँ, ऐसे लग रहा है कि साक्षात जमीन से निकला हुआ है ये सांप का घर। और सांप के घर जो बनाने से फायदा होता है ना, वो मैं बता देती हूँ। अगर आपके घर में कोई भी दुख तकलीफ से है अगर कोई भी बीमारी है तो इनके नाम लेने से, इनके जो पूजा पाठ करने से हमारी जो दुख तकलीफ दूर होती है ना, वो कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता। क्योंकि नागदेव एक शिव जी के रूप होते हैं, उनके आ, गले में जो सर्प धारण किए रहते हैं तो ये एक शंकर जी का ही रूप माना जाता है। हालांकि आज के दिन को तक्षक नाग पूजा कहा जाता है और शंकर जी के जो गले में होते हैं उनके सांप का नाम रहता है वासुकी। तो सांप तो सांप होता है, मतलब आज जितने भी नाग मतलब सांप हैं उनकी प्रजाति का पूजा करते हैं। तो इसीलिए आप इसको पूरे तरीके से शिव जी को जो पूजा करते हो वैसे ही मानिए। अब यहाँ पे नागदेव को भी हार पहना दिए और नाग माता को भी हार पहना दिए। जैसा भी होए आप उसको कभी भी एक ही घर नहीं बनाएंगे, दोनों घर को बनाएंगे और जैसा भी आपके पास फूल माला है आप उसको पहना देंगे। यहाँ पे पीला चावल को छिड़क दी सुंदर दिखने के लिए, जिसको हम लोग अक्षत फूल कहते हैं। फिर मैं इसमें पांच कौड़ी रख दी। कौड़ी से हमारी गौरी माँ जो पार्वती रहती है वो खुश होती है, तो नाग माता भी हमारे लिए गौरी माँ ही है, तो उनको खुश करने के लिए वहाँ पे रख दी। फिर हमारे पास जो त्रिशूल था, ओम स्वास्तिक और स्टैंड, उसको रख दी, सजा दी और ये रहा हमारा नाग घर तैयार हो गया है। आप मैं देखी हूँ बच्चे लोग, छोटे छोटे बच्चे लोग गणपति जी का मूर्ति को बनाते हैं, उसी प्रकार आप सब भी घर पे नाग देव जी का घर बनाइए और उसको पूजा पाठ करिए और उसके बाद में आपको विसर्जन भी करना है। वीडियो में मैं लास्ट तक ज़रूर बताऊंगी। अब इसके बाद में हमें करना है पूजा। तो बताओ कैसे लग रहा है नाग देव का घर, जो हमें हम इसको छत्तीसगढ़ी में भूड़ू कहते हैं। और एक बात और बता दूं, अगर आपके बाल नहीं बढ़ रहे हैं, आपके स्किन पे कुछ दाग धब्बे हैं, तो आप इस भूड़ू, जो ओरिजिनल भूड़ू रहता है ज़मीन पे, उसकी मिट्टी को आप इस्तेमाल करके अपने बालों को बढ़ा भी सकते हैं। ऐसा मेरे को जानकारी मिला है। और ये जो मिट्टी है इसको तो हम बनाए हैं तो इससे कुछ नहीं होगा, लेकिन हम इसको भगवान मान चुके हैं तो इसकी मिट्टी को आप रख भी सकते हैं और कभी भी कुछ दुख तकलीफ होता है तो उसमें आप लगा सकते हैं। अब उसके बाद में ये है मेरे यहाँ घर का पूजा रूम, जहाँ पे डर था पराट घुसेगा कि नहीं करके। अब इसको हम लोग बना लिए थे हॉल में और हॉल में बनाने के बाद में पूजा रूम पे ला लिए हैं। और ये है हमारे यहाँ का लड्डू गोपाला, जो हमेशा विराजमान रहता है और हमेशा पूजा रूम में मेरे यहाँ जोत जलते रहता है, कभी ये स्थिर नहीं होता और कभी होता है तो उसको मम्मी फिर से जला लेती है। तो ऐसी परंपरा हमेशा जलते आ रहा है। अब यहाँ पे मम्मी पूजा करी तो सबसे पहले पूजा करने के लिए आचमन कर लेते हैं, शुद्ध पानी से स्नान, फिर हल्दी कुमकुम और फूल है तो फूल भी कर सकते हैं। आपको भोग के लिए प्रसाद लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको नागदेव को दूध का भोग लगाना है, क्योंकि सांपों को दूध पिलाया जाता है, इसलिए दूध का ही भोग लगाएं। तो इस तरीके से रहा हमारा नागदेव जी का पूजा। और याद रखना, नागदेव जी का घर बनाने से आपकी बीमारी दूर होती है और धन संपत्ति घर पे आते हैं। जैसे शिव जी को मानने से हर दुख कष्ट दूर होते हैं, उसी प्रकार नागदेव जी को मानने से हर दुख दूर होते हैं और धन संपत्ति आती है। तो आप भी अपने बच्चों को ऐसा पूजा करने के लिए, ऐसा नाग घर बनाने के लिए सिखाइए, बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। अब यहाँ पे मम्मी कर लेती है प्रार्थना, उसके बाद में मैं भी कर लेती हूँ प्रार्थना पूजा।
तो इस तरीके से बनाए हैं, पूजा पाठ किए हैं, आपको कैसा लगा और आप भी बनाने की कोशिश कीजिए। तो आप मिलते हैं फिर नए वीडियो में। और इसको हम लोग एक बर्तन में टप लेंगे और टप लेने के बाद में उसी में विसर्जन कर देंगे। जैसे गणपति को विसर्जन करते हैं वैसे कोई भी नदी नाले में नहीं जाके ठंडा करेंगे, बस ऐसे ही ठंडा करेंगे। और उसको ठंडा करने के बाद में जो उसकी मिट्टी रहेगी उसको बेल के पेड़ पे डाल देंगे। तो यही जानकारी मैं देना चाहती थी। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक कर देना और अगर आप भी नाग पंचमी को ऐसे मनाना चाहते हैं तो कमेंट्स में हर हर महादेव जरूर लिख देना। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी दोस्तों।